जिस तरह से राजस्तान जो शांती पूर्ण सोहार्द पूर्ण प्रदेश था उसमें जिस तरह का वेमनस से फैला है जिस तरह से राजस्तान में दंगों पर दंगे हुएं और बहुसंख्यक समाज की भावनाओं को चोट पहुँचा करके अपने वोट बैंक को खरा करने का जो कुछ सित प्रयास मानने मुक्यमंद्री जी ने किया है अब की बार बजरंग वली निश्चित रूप से उनको दोवी पचाड इसके कारण से देने वाले हैं वर्तमान की अशोगेलोद सरकार राजस्तान की लोगतांत्रिक इतियास में आजादी के बायाद बनीवी सारी सरकारों में सबसे ब्रिश्टतम सरकार है जिस सरकार के हर एक विधायक ने ब्रिश्टाचार के नए बेंचमार्क्स बनाएं और ये बात केवल हम कहते तो शायद लगता कि हम राजनितिक टिपणी कर रहे हैं विधायकों ने सदन के प्लेटफॉर्म पर खड़े होकर के मंच पर खड़े होकर के टिपनियां किये पार्टी के वर्तमान में मंत्रीपद का दर्जा प्राप्त लोगों ने अपने ही साथी मंत्रियों पर इस तरह की टिपनियां किये और क्याबिनेट में साथ बैटने वाले मंत्रियों ने मंच पर खड़े होकर के इस तरह के टिपणियां करते वे सरकार के ब्रिष्टाचारी ओने पर महर लगाई है और अब सबूतों के साथ जिस तरह से किरोडिलाल जी ने एक श्रंकला की शुरुआत किये ये तो अभी केवल इस सरकार के ब्रिष्टाचार का पोस्टर चपा है इस पोस्टर के बाद में तो है वो फिल्म में क्या आता है पोस्टर के बाद में ट्रेलर आता है ट्रेलर आएगा उसके बाद में जो है असली ब्रिष्टाचार की फिल्म तो अभी रुक जाई है दिन बाद में दिखाई जाने वाले देखें केवल बरत सिंगी का भीशे नहीं विदान सबाई के पर खड़े ओकर के जिस तरह के आरोप विदायकोंने लगाएं मंत्रियों ने सरे आम एक दूसरे पर कि आप सबसे ब्रेश्टम मंत्रि के सलाकार ने खड़े हो करके मंत्री पर पचास करोड़ रुपए का गोटाला मंत्री जी आप ने किया यह शब्द बोलें उसके बाद में भी सरकार निरलत जोकर के और स्वच्छे प्रिशाशन और शुशाशन की बात के और सरकार के मुख्या करते हैं जिस तरह कि राजस्तान में हाला आते हैं राजस्तान में जिस तरह से एजेंस का दुरूपयोग हो रहा है राजस्तान में जिस प्रकार से सरकारी मशीनरी का राजनीतिक